नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस के 92 में। साथियों, आज के इस वीडियो में शिक्षकों के प्रमोशन से संबंधित जितने भी सारे तथ्य हैं, यानी कि जो नई शिक्षा नीति क्या कह रही है, आरटीई एक्ट क्या कह रहा है और सुप्रीम कोर्ट के नए आदेश क्या कह रहे हैं, तो क्या प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति प्रमोशन से हो सकती है? क्या प्रधानाध्यापक प्रधान शिक्षक की नियुक्ति सिर्फ बीपीएससी कंडक्ट करेगी जो ओपन ओपन एग्जाम के माध्यम से उसी से हो सकती है? इन्हीं सब मुद्दों पर आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। साथियों, आपको पता होना चाहिए कि 28 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश जारी करी है जिसमें बिहार में जितने भी डिपार्टमेंट हैं सारे डिपार्टमेंट में प्रमोशन करने का आदेश दिया है कि जो जिस पद पर तैनात है, पिछले कई वर्षों से कार्य कर रहे हैं और वो प्रमोशन की अर्हता को पूरा करते हैं तो उनको अगले जो है सो पदों पर पदोन्नत किया जाए। इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश जारी किया। तो क्या शिक्षकों पर यह लागू होता है या नहीं, इस संदर्भ में बात करेंगे। नई शिक्षा नीति 2022 2020 में शिक्षकों के पदोन्नति के क्या शर्त रखे गए हैं, इस पर आज हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ नियोजित शिक्षक बनने क्या बन पाएंगे प्रधान शिक्षक बिना एग्जाम दिए हुए, इस संदर्भ में बातचीत करेंगे। तो साथियों, वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक जगह तक शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। देखिए, सबसे पहले हम आज बात करेंगे जो 2019 से रोक लगी थी डीपीसी की बैठक पर। डीपीसी का मतलब हो गया डिपार्टमेंटल प्रोमोशन कमिटी। डीपीसी की बैठक पर सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में रोक लगा दी थी। अब डीपीसी की बैठक के बाद ही डिपार्टमेंटल प्रमोशन होना है। तो डीपीसी की बैठक पर चूंकि रोक लगी हुई थी, इस रोक को 28 जनवरी को हटा दिया गया है। अब जो है सारे डिपार्टमेंट, सारे विभाग जो है स्वतंत्र हो चुकी है कि वह अपने विभाग के पदाधिकारियों, कर्मियों को प्रमोशन दे दे। तो 28 जनवरी को यह जो रोक हटाई गई है, इसी के संदर्भ में आज का यह पूरी तरह से वीडियो है। देखिए, अब देखिए नई शिक्षा नीति जो है वो क्या कह रही है, आरटीई एक्ट क्या कह रहा है। अब इसको जानने से पहले थोड़ा सा इस पेपर पर प्रकाश डाल लीजिए। देखिए, यहाँ स्पष्ट रूप से इन्होंने कहा कि राज्य में अफसरों को और कर्मचारियों को प्रोन्नति देने की कवायद शुरू कर दी गई। साथ ही आपको पता ही है कि जो आरटीई एक्ट 2009 में लागू हुआ था, ठीक है, और उसमें मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का पूरी तरह से जो हवाला दिया गया था, ठीक है, मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का हवाला दिया गया था। अब इसको मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा भी कहते हैं, इसको ये मान लीजिए। और नई राष्ट्रीय जो नई शिक्षा नीति है हमारा 2020, इसमें दोनों में ही स्पष्ट रूप से कहा गया है कि प्रत्येक विद्यालय, जितने भी विद्यालय होंगे, प्रारंभिक विद्यालय, जो चाहे वो प्राथमिक विद्यालय हो या चाहे मिडिल स्कूल हो, दोनों में फुल फ्लेजेस यानी पूर्णकालिक जो प्रधान शिक्षक या प्रधानाध्यापक की नियुक्ति होनी है, ठीक है। परंतु सरकार की उदासीन रवैये के वजह से कहिए या सुप्रीम कोर्ट के जो आदेश है उसको कहिए, उन्होंने जो रोक लगा रखी थे, रखी थी उसको कहिए, इन दोनों के चलते जो है अभी लगभग लगभग हमें लगता है कि 90 प्रतिशत ऐसे विद्यालय हैं जिसमें प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक के पद खाली है। अब यहाँ जब तक पूर्ण रूप से प्रधान शिक्षक या प्रधानाध्यापक रहेंगे नहीं, तब तक विद्यालयों की सारी गतिविधियों को नियंत्रित कौन कर सकता है? तो वो उसके उसके लिए प्रभारी प्रधान या प्रभारी प्रभारी जो प्रधानाध्यापक के रूप में कार्य कर रहे हैं, जो बड़े शिक्षक होते हैं उन्हें वो प्रभार दिया जाता है, ठीक है। तो चूंकि देखिए जो नियम है, जो प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक बनने की जो अर्हताएं हैं, वो आपको हमारे जितने भी शिक्षक हैं उसमें लगभग लगभग 40 से 50 प्रतिशत ऐसे शिक्षक हैं जो उस पूरे पूरे सभी नियमों को फॉलो करते हैं, अर्थात उस नियम पर पूरी तरीके से फिट बैठते हैं। देखिए बात करते हैं नई शिक्षा नीति 2022 के अनुसार, अगर 2020 के अनुसार, 20 लीजिए 22 लीजिए, लागू 22 से हो रही है 2020 के अनुसार प्रधानाध्यापक बनने की जो योग्यताएं हैं उसमें सबसे पहला कहता है 45 प्रतिशत अंक के साथ स्नातक उत्तीर्ण होना चाहिए। तो लगभग हमें नहीं लगता है कि कोई ऐसे शिक्षक होंगे जो 45 प्रतिशत से कम अंक के साथ स्नातक उत्तीर्ण होंगे। दूसरी है दक्षता या शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। तो आपको पता ही है कि 98% जो शिक्षक है वो दक्षता और शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण है। पिछले तीन वर्ष का स्वच्छ चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए। तो पिछले तीन वर्ष से तो आपको पता ही है कि पूरी तरीके से सभी शिक्षक स्वच्छ हैं और पूरी तरीके से उनका जो चरित्र है वो भी सही है, अच्छा है, ठीक है। अब देखिए बातें आ जाती है यहां पर, जो अगर बीपीएससी कंडक्ट करती है एग्जाम तो कहीं ना कहीं शिक्षकों के साथ धोखा हो रहा है। जो इन अर्हता को पूरा करते हैं, जो नियम है कि स्नातक ग्रेड के जो शिक्षक होंगे खास करके उन्हें पहले जो है सो प्रोन्नत करना है, उन्हें पहले प्रभारी शिक्षक प्रधानाध्यापक, अगर वो तीन साल पूरा कर चुके हैं, तीन वर्ष, तो वो उन्हें प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक बनाया जाए, मात्र तीन, ठीक है, तीन वर्ष। कुछ जगह पर पांच वर्ष भी दिए गए हैं, लेकिन तीन हो या पांच हो, दोनों दोनों को जो है सो ये पूरा करते हैं। चूंकि 2015 से पूर्व ही बहाली हुई थी, 15 तक ही बहाली हुई है, तो उसके बाद तो बहाली हुई ही नहीं है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना। हजारों शिक्षक ऐसे हैं जो हमारी इन सारे अर्हता को पूरा करते हैं। अब रही बात यहां पर देख लीजिए, कि शिक्षकों को प्रमोशन मिलेगा तो मिलना चाहिए, ठीक है, हंड्रेड परसेंट मिलना चाहिए। अब इसके लिए इन नियमों को जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने 28 जनवरी को आदेश पारित करी है, सभी डिपार्टमेंट सजग हो गया। सभी डिपार्टमेंट में सभी जगहों पर रिक्तियाँ मांगी जा रही हैं। सभी डिपार्टमेंट में कैटेगरी वाइज जो है सो लोगों की छटनी शुरू कर दी गई है। किस कैटेगरी में कितने लोगों को प्रमोशन किया जाएगा, ये कार्यक्रम शुरू हो गया। अगर रुका हुआ है, अगर विलंब है तो सिर्फ और सिर्फ शिक्षा विभाग में। अब शिक्षा विभाग आपको पता ही है कि जब तक शिक्षक संगठन शिक्षा विभाग पर दबाव नहीं बना पाती है, तब तक वो शिक्षकों के हित में कोई फैसला नहीं ले पाती है शिक्षा विभाग। तो यदि आप चाहते हैं कि अधिक से अधिक शिक्षकों को, यानी अगर 50 प्रतिशत पद जो है प्रमोशन से भर दिए जाएँगे, तो 50 प्रतिशत यानी कि जो 50 प्रतिशत पद होंगे लगभग लगभग में आपको पता है कि बाईस हज़ार के आसपास हो जाएँगे। तो बाईस हज़ार शिक्षकों को जो पूर्व से अनुभव लेकर के बैठे हैं, लंबे समय से कार्यरत हैं, तो उन, उनको ये चीज़ का फायदा मिल जाएगा। बाकी 50 परसेंट जो बचेंगे उसमें ओपन भर्ती भी अगर होती है तो 50 परसेंट में लगभग 40 परसेंट, पैंतीस से 40 परसेंट तो शिक्षक आ ही जाएँगे और 5 से 10 परसेंट ही कोई बाहरी लोग उसमें आ सकते हैं। तो ये फायदा होगा शिक्षकों को, इन चीज़ों का फायदा निश्चित रूप से होगा। और अगर ओपन भर्ती पूरी तरीके से होती है तो कहीं ना कहीं जो बाहरी, जो सरकारी विद्यालय के बाद गैर सरकारी विद्यालय बचते हैं तो उनका दबदबा बढ़ सकता है। ठीक है, तो हमें इस बात का ये डर नहीं है कि बाहरी लोगों का दबदबा क्यों, कोई दिक्कत नहीं है, ओपन भर्ती हो उसके लिए लोग सक्षम हैं। यहाँ पे जो शिक्षा विभाग है, जो उसमें सभी लोग, कोई अधिकांश लोग टीईटी क्वालिफाई करके आए हैं, कुछ लोग जो पूर्व से हैं वो भी दक्षता परीक्षा पास किए हुए हैं, तो सभी लोग योग्यता रखते हैं। परंतु योग्यता तो रखते हैं लेकिन अनुभव जो काफ़ी लंबे समय से कार्य कर रहे हैं उनको अनुभव के आधार पर जो पदोन्नति होना चाहिए था वो अगर नहीं मिलेगा तो वो कहीं ना कहीं उनके साथ जो है सो खिलवाड़ हो गया। तो इन चीज़ों को जब तक संगठन चाहेगी नहीं, जब तक सारी संगठन एक होकर के जिस प्रकार से संघर्ष समन्वय समिति बनाया गया था उस प्रकार से संघर्ष समन्वय समिति का निर्माण किया जाए और उसी या बना हुआ है तो उसी पर कार्यक्रम को लागू कराते हुए और इस कार्यक्रम में खास करके प्रधान शिक्षक और प्रधानाध्यापक के लिए जो प्रमोशन का जो क्राइटेरिया है उसको शिक्षक पूरा कर रहे हैं तो 50% पदों पर प्रमोशन होना चाहिए। ठीक है, आप लोगों की क्या राय है कमेंट में जरूर हमें बताइएगा कि क्या प्रमोशन से होना चाहिए अथवा नहीं होना चाहिए या ओपन भर्ती ही होनी चाहिए। तो ये मैं आप लोगों से कमेंट में राय जानना चाहता हूँ। साथ ही साथ साथियों, आप लोग ये जरूर बताएँ कि क्या आप लोगों की राय है, और आप लोग डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ टेलीग्राम चैनल का, उससे अवश्य जुड़ जाएं और वहाँ से आपको सारी सारी जो है सो खबरें समय पर उपलब्ध होता रहेगा। ठीक है, तो साथियों ओपन भर्ती हो या जो भी हो, लेकिन शिक्षकों के लिए ये जो है सो प्रमोशन में फ़ायदा होना चाहिए, शिक्षकों को मौका मिलना चाहिए प्रमोशन का। ठीक है, चलिए वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए और अधिक से अधिक ग्रुपों में फैला दिया कीजिए। अगर आप लाइक करते हैं तो हमारा उत्साह, हमारी ऊर्जाएं और अधिक बढ़ती है और हम आपके लिए समय-समय पर बेहतरीन वीडियो लाने का प्रयास करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।